दोस्तों phone me data on है लेकिन फिर भी internet नहीं चल रहा है, तो इस वीडियो में आपको इस प्रॉब्लम का हंड्रेड परसेंट सॉल्यूशन मिलने वाला है। चाहे आपके phone में किसी भी कंपनी का सिम हो, airtel हो, jio हो या फिर वी आई हो, ये वीडियो देखने के बाद आपके phone में फुल नेटवर्क भी आएगा और internet हाई स्पीड में चलेगा। यूट्यूब पे दोस्तों आपको बहुत सारे वीडियोज मिल जाएंगे जिसमें लोग आपको अलग अलग तरीका बताएंगे, लेकिन कोई भी आपको हंड्रेड परसेंट सॉल्यूशन नहीं देता है। लेकिन यकीन मानो ये वीडियो देखने के बाद आपको हंड्रेड परसेंट सॉल्यूशन मिलने वाला है और आपके phone में internet हाई स्पीड में चलने वाला है। तो वीडियो को ध्यान से और एंड तक देखना। वीडियो पसंद आए तो आप इसको लाइक और शेयर कर देना। चैनल या फिर पेज पे पहली बार आए हो तो आप इसको सब्सक्राइब और फॉलो जरूर कर लेना, ताकि ऐसे ही इंफॉर्मेटिव वीडियोस आप आगे भी देख पाओ। तो आइए दोस्तों आज कुछ नया सीखते हैं। तो आइए दोस्तों अब मैं आपको बताता हूं कि अगर आपके phone में data on है लेकिन internet नहीं चल रहा है या फिर बहुत ही स्लो चल रहा है तो आप इस प्रॉब्लम को कैसे फिक्स करोगे। तो इसके लिए दोस्तों सबसे पहले आपको अपने phone में इस मेन सेटिंग्स वाले पेज को ओपन करना है। सेटिंग्स के पेज को ओपन करने के बाद अब दोस्तों आपको पहले कुछ छोटे छोटे सेटिंग्स करने हैं, उसके बाद से लास्ट में मैं आपको दो मेन सेटिंग्स बताऊंगा। इन दोनों मेन सेटिंग्स को अपने phone में करने के बाद से आपके phone में फुल नेटवर्क भी आएगा और internet हाई स्पीड में चलेगा। इसलिए दोस्तों आप लास्ट के इन दोनों मेन सेटिंग्स को बिल्कुल भी मिस मत करना, नहीं तो आप इस प्रॉब्लम को फिक्स नहीं कर पाओगे। ठीक है, तो सेटिंग्स के पेज को ओपन करने के बाद यहाँ ऊपर साइड में ही आपको एक ऑप्शन मिलेगा mobile नेटवर्क के नाम से, या फिर हो सकता है आपके phone में इसके जगह पे ऑप्शन मिले कनेक्शन के नाम से, या फिर SIM card and mobile network के नाम से। कुल मिला के आपको इस पे क्लिक करना है। फिर दोस्तों आप अपने phone में जिस भी सिम से internet चलाते हो उस सिम पे क्लिक कर देना है। ऐसा इंटरफेस आपको देखने को मिलेगा। इस पेज पे आपको एक ऑप्शन मिलेगा डेटा रोमिंग के नाम से। अगर ये सेटिंग आपके phone में बंद है इसे आपको ऑन कर देना है। ये सेटिंग दोस्तों होता है कि कभी आप स्टेट से बाहर जाते हो तो उस दौरान भी आपके phone में internet चलता रहेगा, internet रुकेगा नहीं। इसके बाद यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा वोल्टी कॉल्स। अगर ये सेटिंग आपके phone में बंद है इसे ऑन कर देना है। इसके बाद यहीं पे अगला सेटिंग आपको मिलेगा वाईफाई कॉलिंग। अगर ये सेटिंग भी आपके phone में बंद है इसे भी आपको ऑन कर देना है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलेगा प्रीफर्ड नेटवर्क टाइप, या फिर हो सकता है आपके phone में इसके जगह पे ऑप्शन मिले नेटवर्क मोड के नाम से, इस पे क्लिक कर देना है। अगर दोस्तों आपका phone फाइव जी है तो आपको हमेशा यहाँ पे फाइव जी पे सेट करके रखना है। अगर आपका phone फोर जी है तो हमेशा आपको यहाँ पे फोर जी पे सेट करके रखना है। ठीक है, इसके बाद आपको बैक आना है और यहाँ लास्ट में आपको एक ऑप्शन मिलेगा करियर के नाम से, या फिर आपके phone में ऑप्शन हो सकता है सिलेक्ट मैनुअली के नाम से, उस पर क्लिक कर देना है और इस सेटिंग को आपको हमेशा ऑन करके रखना है। ठीक है, इतना करने के बाद अब दोस्तों आपको अगला सेटिंग करने के लिए ये सेटिंग और उसके बाद वाला सेटिंग बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसको आप थोड़ा ध्यान से देखना। ठीक है, तो इस सेटिंग को करने के लिए आपको वापस अपने फोन के मेन सेटिंग्स वाले पेज पे आना है। सबसे ऊपर सर्च बॉक्स दिया है, इस पे क्लिक करके इसके अंदर आपको टाइप करना है R E S E T, reset लिख के आपको सर्च कर लेना है। और यहीं पे दोस्तों आपको एक ऑप्शन मिलेगा रीसेट नेटवर्क सेटिंग्स, इस पे जब आप क्लिक करोगे ऐसा इंटरफेस आपको दिखाई देगा। लेकिन दोस्तों यहाँ पे आप देखोगे रीसेट का आपको तीन सेटिंग देखने को मिलेगा। पहला सेटिंग है reset network settings, reset all setting, erase all data, factory setting. यहां पे दोस्तों आप गलती से भी इस लास्ट वाले option erase all data factory setting पे क्लिक मत करना, नहीं तो आपके फोन के अंदर जितना भी आपका डेटा है सब कुछ डिलीट हो जाएगा। आपको आ जाना है सबसे पहले वाले ऑप्शन पे रीसेट नेटवर्क सेटिंग, इस पे क्लिक करना है, क्योंकि दोस्तों आपको अपने फोन के नेटवर्क को रीसेट करना है। ठीक है, इस पे एक बार क्लिक करना है। फिर आपने अपने फोन में जो भी पासवर्ड लगा रखा है उस पासवर्ड को डाल देना है। फिर से आपको ये ऑप्शन देखने को मिलेगा रीसेट नेटवर्क सेटिंग, इस पे क्लिक कर देना है। कुछ सेकंड का टाइम लेगा और दोस्तों आपके फोन का नेटवर्क पूरी तरीके से रीसेट हो जाएगा। उसके बाद से आपके फोन में हमेशा फुल नेटवर्क देखने को मिलेगा, जैसे कि अभी आप मेरे फोन में देख रहे हो। ठीक है, इसके बाद दोस्तों अब आपको अगला सेटिंग करना है। अगला सेटिंग करने के लिए आपको वापस मेन सेटिंग्स वाले पेज पे आना है। फिर से आपको यहाँ mobile नेटवर्क पे क्लिक करना है। जिस भी सिम से आप internet चलाते हो उस पे क्लिक कर देना है, यानी कि आपको वापस इसी पेज पे आ जाना है। इस पेज पे यहाँ पे नीचे साइड में आपको एक ऑप्शन मिलेगा एक्सेस पॉइंट नेम्स, इस पे क्लिक करना है। और दोस्तों ऐसा इंटरफेस देखने को मिलेगा जहां पे आपके फोन के जितने भी डिफॉल्ट एपीएन्स होंगे वो आपको देखने को मिल जाएंगे। अब दोस्तों इस पेज पे आकर के आपको एक नया एपीएन क्रिएट करना है ताकि आपके फोन में हाई स्पीड में internet चले। तो इस नए एपीएन को कैसे क्रिएट करना है इसको थोड़ा आप ध्यान से देखना। इसके लिए सबसे ऊपर देखिए प्लस का आइकन दिया है, या फिर आपके फोन में नीचे ऐड का ऑप्शन हो सकता है, या फिर आप थ्री डॉट पे क्लिक करोगे तो ऐड का ऑप्शन मिल जाएगा। कुल मिला के आपको इस पे क्लिक कर देना है। ऐसा इंटरफेस ओपन होगा, ये एक फॉर्म की तरह दिखता है। ठीक है, अब यहां पे दोस्तों आप ध्यान देना, इस पेज पे पहला ऑप्शन है नेम, इस पे आपको क्लिक करना है और इसके अंदर आपको टाइप कर देना है airtel न्यू। नेम के अंदर airtel न्यू, उसके बाद है एपीएन, इस पे क्लिक करना है और इसमें आपको टाइप करना है Airtel G sorry G P R S dot com. ठीक है, नेम में रहेगा airtel न्यू, एपीएन में रहेगा Airtel G P R S dot com. ठीक है, उसके बाद अगला ऑप्शन है प्रॉक्सी, इसमें कुछ नहीं करना है, आपको आ जाना है पोर्ट में। पोर्ट पे क्लिक करके इसके अंदर आपको पोर्ट टाइप कर देना है एट जीरो एट जीरो। ठीक है, इसके बाद से दोस्तों अगला ऑप्शन है यूजर नेम और पासवर्ड, इसमें आपको कुछ नहीं करना है, सीधा आपको आ जाना है सर्वर पे। सर्वर के अंदर दोस्तों आपको गूगल का सर्वर टाइप कर देना है W W W dot Google dot com, इस तरह से। ठीक है, इसके बाद अगला ऑप्शन है M M S C, M M S proxy, M M S port, इन सब में कुछ नहीं करना है। फिर अगला ऑप्शन मिलेगा M C C, M N C, इसमें भी कुछ नहीं करना है। ये कोड दोस्तों जो आप देख रहे हो ये एरिया के हिसाब से होता है, आपके फोन में ये कोड अलग भी हो सकता है, ठीक है। अब अगला ऑप्शन यहाँ पे है ऑथेंटिकेशन टाइप, इस पे क्लिक करना है और इसमें आपको ये लास्ट वाला ऑप्शन पैप और चैप, इसको सिलेक्ट कर लेना है। फिर यहाँ पे आपको मिलेगा ए पी एन टाइप, इस पे क्लिक करना है और इसमें आपको टाइप करना है डिफॉल्ट। डिफॉल्ट टाइप करने के बाद अगला ऑप्शन मिलेगा ए पी एन प्रोटोकॉल, इस पे क्लिक करना है। इसके अंदर आपको टाइप करना है, लास्ट वाला ऑप्शन सिलेक्ट कर लेना है, sorry I P V four slash I P V six. फिर अगला ऑप्शन मिलेगा ए पी एन रोमिंग प्रोटोकॉल, इस पे क्लिक करके इसमें भी लास्ट वाला option I P V four slash I P V six को सिलेक्ट कर लेना है। फिर दोस्तों सबसे इंपॉर्टेंट सेटिंग ये वाला बियरर, इस पे क्लिक करना है और बाय डिफॉल्ट ये not specified पे सिलेक्ट होगा, इसे आपको यहां से अनचेक करना है। इसके बाद यहां पे दोस्तों आपको जितने भी ऑप्शंस दिख रहे हैं इन सभी को आपको यहां पे सिलेक्ट कर लेना है। हो सकता है दोस्तों आपके फोन में इससे कम ऑप्शन दिखे, जितना भी ऑप्शन आपके फोन में दिखता है उन सभी को सिलेक्ट करना है। यहां से बैक आना है। फिर यहाँ पे लास्ट में आपको एक ऑप्शन मिलेगा M V N O type, इस पे क्लिक करके इसमें नन को सिलेक्ट कर लेना है। इतना करने के बाद अब दोस्तों आपको इस ए पी एन को सेव करना है। सेव करने के लिए ऊपर देखिए डन का ऑप्शन दिया है, आपके फोन में नीचे सेव का ऑप्शन हो सकता है या फिर थ्री डॉट पे क्लिक करोगे सेव का ऑप्शन मिल जाएगा। कुल मिलाकर के आपको इस ए पी एन को सेव करना नहीं भूलना है, इसे आपको सेव कर लेना है। सेव करने के बाद से दोस्तों अब वो ए पी एन आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। तो आपने जो भी नया ए पी एन क्रिएट किया है इसे आपको सिलेक्ट कर लेना है और दोस्तों अब आपको अपने फोन को एक बार रीस्टार्ट करना है, ठीक है। फोन को रीस्टार्ट करने के बाद से दोस्तों अब चलिए सबसे पहले मैं आपको अपने फोन में internet speed को चेक करके दिखाता हूं। ये सारा सेटिंग करके नया ए पी एन क्रिएट करने के बाद अब मेरे फोन के अंदर कितने एम बी पी एस का internet speed आ रहा है वो मैं आपको यहाँ पे लाइव दिखाता हूं। जैसे कि आप देख सकते हो दो सौ क्रॉस कर चुका है, मेरे ख्याल से ये दो सौ पचास तक जाना चाहिए, दो सौ चालीस क्रॉस कर चुका है, दो सौ अड़तालीस, दो सौ अड़तालीस एम बी पी एस का स्पीड अभी मेरे फोन के अंदर आ रहा है। ये सारा सेटिंग करके नया ए पी एन क्रिएट करने के बाद तो आपको भी दोस्तों अपने फोन में ये सभी सेटिंग करना है। उसके बाद से नया ए पी एन क्रिएट करके अपने फोन को रीस्टार्ट कर लेना है। उसके बाद से दोस्तों आपके फोन में फुल नेटवर्क के साथ साथ हाई स्पीड में internet चलेगा। तो उम्मीद है दोस्तों आपको ये वीडियो जरूर पसंद आया होगा। वीडियो इंफॉर्मेटिव लगा हो तो आप इसको लाइक और शेयर कर देना। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है प्लीज इसको सब्सक्राइब कर लेना। फेसबुक पे देख रहे हो तो आप मेरे फेसबुक पेज को लाइक और फॉलो कर लेना।